किसान भाइयों, यदि आपके फसल के अंदर अर्ली ब्लाइट आ चुका है या फिर आने वाला होगा तो आपके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अर्ली ब्लाइट का सिम्टम आपको सिंपल वाला पता है कि गोल आकार के पीले रंग के धब्बे अगर पत्तियों पे दिखाई दे तो वो अर्ली ब्लाइट होता है। अभी ये डाउनी मिल्ड्यू के भी गोल आकार के धब्बे होते हैं, तो क्या ये डाउनी मिल्ड्यू और अर्ली ब्लाइट के अंदर क्या एक फर्क है, इसके बारे में भी जानेंगे। और साथ ही साथ अर्ली ब्लाइट का एक पत्ती के ऊपर धब्बा होगा तो समझ लेना कि भाई फसल के अंदर अर्ली ब्लाइट की शुरुआत है। दो धब्बे होंगे तो समझ लेना कि भाई अभी हमें कुछ बड़ा ट्रीटमेंट देना चाहिए। तीन से ज्यादा धब्बे अगर आपके पत्तियों के ऊपर अर्ली ब्लाइट की दिखते हैं, आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है। तो चले शुरुआत करते हैं अर्ली ब्लाइट की टॉप दवाइयाँ कौन कौन सी है। इसके अंदर हम प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों तरीके से जान लेंगे। तो सबसे पहले अर्ली ब्लाइट की पहचान के लिए आपको क्या करना है, जो गोल आकार के धब्बे होते हैं ना पीले रंग के, उसके नीचे की तरफ देखना है, पत्ती के नीचे की तरफ देखना है। अगर वहां पे सफेद सफेद रंग का फंगस आपको उसी धब्बे के नीचे की तरफ पत्ती के अगर नहीं दिखाई देता है तो ये अर्ली ब्लाइट है। सिंपल वाला थियरी है। डाउनी मिल्ड्यू का क्या होता है, ऊपर की तरफ पीला रंग का धब्बा होता है और नीचे की तरफ सफेद रंग का फंगस होता है, उसे हम डाउनी मिल्ड्यू कहते हैं। तो अर्ली ब्लाइट खासकर कौन से मौसम में आता है, तो जो भी ड्राई क्लाइमेट रहता है उसमें अर्ली ब्लाइट ज्यादा आता है। कोहरे वाला जो भी एक मौसम रहता है वो उसमें आपका डाउनी मिल्ड्यू ज्यादा आता है, यानी कि हाई ह्यूमिडिटी पे आपका अर्ली ब्लाइट आ जाता है। लेकिन हाँ, उसके लिए बारिश का रिक्वायरमेंट नहीं है, जब बारिश ना हो तभी अर्ली ब्लाइट का ज्यादा प्रकोप भी होता है। तो चलिए यहाँ पे अभी हमारे पास दो प्रकार है, एक प्रिवेंटिव के तौर पर हम अर्ली ब्लाइट को कौन कौन सी दवाइयाँ दे जिससे हमें बहुत ही अच्छा इलाज मिल सकता है। तो यहाँ पे अभी हम थोड़ा बहुत ऑर्गेनिक की तरफ भी जा रहे हैं और केमिकल का भी थोड़ा सा इस्तेमाल छोड़ रहे हैं। तो थोड़ा ऑर्गेनिक के बारे में आपको एकदम पक्का इलाज बताएंगे। अभी देखो हम एक एक चीज का अल्टरनेटिव आपके लिए ला रहे हैं। तो सबसे पहला अल्टरनेटिव क्या है आपको बता देता हूँ। सबसे पहला अल्टरनेटिव ये है कि हाई टीडीएस वाला पानी, जिस किसान का पानी खराब है, जिस किसान ने वाटर एनालिसिस करने के ऊपर उसके पानी के अंदर कार्बोनेट बाइकार्बोनेट सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, उस पानी का एक प्रकार से सोडियम क्लोराइड करके उसमें तो टॉक्सिसिटी का टेंशन तो होता है, लेकिन उसी श्राप के साथ साथ आपको एक वरदान भी दिया जाता है उस फसल के अंदर। वरदान क्या दिया जाता है, ऐसे पानी का स्प्रे करने से आपका पाउडरी मिल्ड्यू या फिर अर्ली ब्लाइट आपकी फसल में नहीं आता है। लेकिन उस पानी में से आपकी जो दवाइयों के रिजल्ट है, केमिकल दवाइयाँ खासकर, उसके रिजल्ट भी कम आते हैं, वो पानी घातक है, तो हाई टीडीएस वाला पानी को भी हम छोड़ देते हैं। ठीक है, अभी दूसरा एक ऑप्शन है ऑयल का। अभी ऑयल कौन सा बॉस, ये कौन सा ऑयल डालने को बोल रहे तो आपने अलग अलग प्रकार के ऑयल इस्तेमाल भी किए, आपने नीम ऑयल का इस्तेमाल किया है, आपने करंज ऑयल का इस्तेमाल किया है, आपने फिश ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो ये जो भी प्रकार के ऑयल रहते हैं ना, ये ऑयल आपके पत्ती के ऊपर चारों तरफ फैल जाते हैं और ये ऑयल फैलने के कारण यहाँ पे किसी भी प्रकार के फंगस को बढ़ने नहीं देते हैं। तो नीम ऑयल, फिश ऑयल का इस्तेमाल अगर आपके फसल के अंदर रेगुलर रहता है तो आपके फसल के अंदर कोई भी प्रकार की अर्ली ब्लाइट, पाउडरी मिल्ड्यू जैसी समस्या नहीं आने वाली। तो इसी ऑयल के लिए हम क्या करते हैं, एक calcium chloride C A C L two, okay, तो कैल्शियम क्लोराइड का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कैल्शियम क्लोराइड पानी में डालने के बाद वो गर्म होता है, गर्म होने के बाद उसमें से एक ऑयली पदार्थ आता है और वही ऑयली पदार्थ बहुत ही अच्छी तरीके से कार्य करता है। तो इसका हमने एक कॉम्बिनेशन भी बनाया है प्रिवेंटिव में केमिकल के साथ। ये क्या करते हैं हम, क्वांटाप और कैल्शियम क्लोराइड का अगर स्प्रे करते हैं, फ्लावरिंग स्टेज में नहीं चलेगा, ये इसका रिक्वायरमेंट है। अगर फ्लावरिंग स्टेज ना हो तो आप क्वांटाप 200, कैल्शियम क्लोराइड 500 अगर आप अपनी फसल के अंदर डालते हो तो आपका अर्ली ब्लाइट और उसी के साथ साथ आपका पाउडरी मिल्ड्यू भी बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल में आ जाता है, कितना भी अर्ली ब्लाइट हो। ये एकदम पावरफुल वाली दवाई है क्योंकि ऑयल के कारण ये पावरफुल बन जाती है, ऊपर से कैल्शियम भी उनको साथ देने के लिए होता है। इसी के साथ साथ नीम ऑयल का इस्तेमाल, स्कोर, नीम, नीमाथाल ऐसा कुछ करके हम स्प्रे बनाते हैं। अलग अलग प्रकार की कंपनियों के ऑयल आते हैं, नीम ऑयल आते हैं, फिश ऑयल आते हैं, तो उनका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन पीपीएम का इस्तेमाल मत कीजिए, परसेंटेज में वो ज़्यादा होनी चाहिए, ये बात ध्यान में रखना। फिश ऑयल 50% वाला होगा तो बहुत ही तगड़ा वाला रिजल्ट आएगा। पीपीएम मतलब बहुत कम होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो भाई हमारे चैनल पे अवेलेबल है। पीपीएम यानी कि फंसाने की बात, बाकी कुछ नहीं। तो पीपीएम के झमेले में फंसना नहीं, ये बात आपको पता होना चाहिए। हज़ार पीपीएम, दो हज़ार पीपीएम, तीन हज़ार पीपीएम तो कुछ भी नहीं, परसेंटेज में निकालोगे तब पता चलेगा। दस हज़ार पीपीएम तो ठीक ठाक रिजल्ट देता था, लेकिन अभी उसका भी प्योरिटी कम हुआ है। अभी पचास हज़ार पीपीएम का भी रिजल्ट नहीं आता है। पचास हज़ार पीपीएम कितना होता है परसेंटेज में पता है, सिर्फ पाँच प्रतिशत होता है। तो अभी आप ही अंदाज लगाए आप क्या डाल रहे हो। तो इस तरीके से आप अलग अलग प्रकार के नीम ऑयल, करंज ऑयल, फिश ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या क्वांटा प्लस कैल्शियम क्लोराइड प्रिवेंटिव के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हो। आपने एक नोटिस किया होगा, क्वांटाप हो गया, कैराथेन भी आता है अर्ली ब्लाइट के लिए। तो अर्ली ब्लाइट के लिए कैराथेन आता है, तो ये क्वांटाप और कैराथेन बहुत ही बढ़िया तरीके से आपके पाउडर मिल्ड्यू अर्ली ब्लाइट के ऊपर कार्य करते हैं। क्यों करते पता है? इनके अदर इंग्रेडिएंट्स में कुछ ना कुछ ऑयल डाला गया है, ऑयल डाला गया है जिससे वो एकदम एक लेयर बना देता है और फंगस को रोकने का कार्य करता है। इसलिए क्वांटाप इतना सस्ते में बढ़िया तरीके से कार्य करता है मेन इंग्रेडिएंट्स के साथ। इसी के साथ साथ आपने नोटिस भी किया होगा कि प्रोपेक्स सुपर के अंदर भी ऑयल आता है, तो वो ऑयल इनडायरेक्टली आपके फंगस के ऊपर भी कार्य करता है। तो इस तरीके से ये ऑर्गेनिक वाला हो गया। अभी ऑर्गेनिक के साथ कुछ केमिकल का भी, जैसे कि आपने क्वांटाप कैल्शियम क्लोराइड हो गया, कुछ स्कोर डाइफेंकोनाजोल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं 200 लीटर पानी के लिए 100 एमएल का इसका डोज है, तो स्कोर का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। साथ ही साथ क्वांटाप तो हो गया हमारा। प्रोपिकोनाजोल एक आता है टिल्ट करके, तो टिल्ट का भी इस्तेमाल आप जैसे आपको पत्ती के ऊपर दो से तीन धब्बे दिखाई देना तो समझ लेना ये आउट ऑफ कंट्रोल है। जब आउट ऑफ कंट्रोल हो तब टिल्ट का ही इस्तेमाल कर लेना भाई। टिल्ट और कॉपर का, ब्लू कॉपर का, पहले उसे लॉक कर दो, फिर बाकी का जो भी ट्रीटमेंट है वो करो। भले फसल आपकी लॉक हो जाए टिल्ट के कारण, लेकिन जो नई पत्तियां आएगी वो सुरक्षित आएगी, उनका ग्रोथ भी अच्छे से होगा, वो टिल्ट के कारण उसके ऊपर कोई भी इम्पैक्ट नहीं होगा। आपका फंगस लॉक होना चाहिए, बस इतना एक रिक्वायरमेंट है। लेकिन टिल्ट आपको इमरजेंसी के हालात में ही इस्तेमाल करना है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। एक्रेसियो का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 50 एम एल। एक्रेसियो भी बहुत ही अच्छी तरीके से कार्य करता है। आपके पास सिस्टेन है, सबसे ज़्यादा दिनों तक कार्य करने वाला, प्रिवेंटिव के तौर पर 15 दिनों तक कार्य करता है सिस्टेन एक बार डाला तो इतना रेसिडुअल एक्शन उसका बढ़िया है। माइक्रोब्यूटेनिल आता है उसके अंदर, ट्राइजो ग्रुप का ही Fungicide है जो अर्ली ब्लाइट के ऊपर भी अच्छी तरीके से कार्य करता है। तो इस तरीके से आप प्रिवेंटिव के तौर पर कार्य कर सकते हो। अभी बात करते हैं कि भाई अर्ली ब्लाइट तो मेरे खेत में आ चुका है, अभी मैं क्या करूं, ठीक है। तो यदि आपके फसल के अंदर कहीं कहीं आपको धब्बे दिखाई दे रही और फ्लावरिंग स्टेज चल रही, तो आप बायर का बोनस का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर Folicure का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप अलग-अलग प्रकार के शामिर भी आता है, शामिर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इन तीनों के अंदर क्या सेम है? इन तीनों के अंदर है Tebuconazole. अभी आने के बाद मैंने Tebuconazole का रिकमेंडेशन इसलिए किया है क्योंकि Tebuconazole इकलौता एक ऐसा कंटेन है जो अर्ली ब्लाइट आने के बाद भी कार्य करता है, थोड़ा परसेंटेज के अंदर। Tebuconazole के अंदर क्यूरेटिव और इरेडिकेटिव एक्शन बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग दिया गया है। तो इसके साथ आपको क्या करना है, इसके साथ आपको हो सके तो नीम ऑयल, फिश ऑयल, करंज ऑयल, ऐसे चीज़ों का इस्तेमाल करना है जिससे आपका पाउडरी मिल्ड्यू या फिर अर्ली ब्लाइट बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल हो जाए। अगर यह स्ट्रैटेजी आप फॉलो करते हो तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट तो मिल ही जाएगा। अभी कुछ किसान कहेंगे सर जी हम ड्रेंचिंग करते, तो ड्रेंचिंग के सहारे कुछ कंट्रोल होता होगा क्या? थोड़ा बहुत होता है, लेकिन इतना उसके ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ता है आपको। तो उसके लिए क्या करना है, आपको सस्ते में ताकत मिलता है, ताकत का ड्रेंचिंग भी आप कर सकते हो। जैसे कि अभी आप समझ लो कि भाई आपका अर्ली ब्लाइट का इन्फेक्शन ज़्यादा फैल गया है, तो आपने ये ऊपर से स्प्रेइंग तो Tebuconazole प्लस कोई ना कोई ऑयल तो ले ही लोगे, लेकिन अगर ड्रेंचिंग में अगर आप ताकत दे देते हो, 500 ग्राम एक एकड़ के लिए ताकत दे देते हो ड्रेंचिंग में तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, नीचे से सपोर्ट भी मिलेगा और ऊपर से कंट्रोल भी मिलेगा। तो इस तरीके से अर्ली ब्लाइट को आप अच्छे से कंट्रोल करोगे तो आपकी फसल अच्छी रहेगी। साथ ही साथ अगर इसके साथ पत्ती रब बनाने वाले यानी कि सिलिकॉन हो गया, चिलेटेड कैल्शियम हो गया, बावन चौंतीस हो गया, ऐसे मजबूत पत्ती को मजबूत और रब बनाने वाली चीजें जाएंगे तो आपका अर्ली ब्लाइट और भी अच्छी तरीके से कंट्रोल हो जाएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो एक रिक्वेस्ट है, 2000 लाइक का टारगेट कंप्लीट कर देना अपनी दिव्यराज भाई के प्यार के लिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।